उदाहरण छः, किरण ए जेड कोण ए को समद्विभाजित करती है और बी किरण ए जेड पर स्थित कोई बिंदु है। BP और BQ कोण ए की भुजाओं पर बी से डाले गए लंब हैं। दर्शाइए कि पहला, त्रिभुज APB सर्वांगसम त्रिभुज AQB दूसरा BP बराबर BQ अर्थात बिंदु B कोण की भुजाओं से समदूरस्थ है।
बच्चों, अब हम उदाहरण छः पर बात करेंगे। आप देख सकते हैं आपके सामने एक चित्र है जिसमें किरण ए वाई और किरण ए एक्स मिलकर एक कोण बना रहे हैं ए पर, और किरण ए जेड उनको समद्विभाजित कर रही है। ये हमें दिया हुआ है कि किरण ए जेड इस पूरे कोण ए को समद्विभाजित कर रही है, और दूसरी चीज़ दी हुई है कि इस किरण ए जेड पर बी एक बिंदु है जहाँ से हम ए वाई और ए एक्स पर लंब डाले हैं। ये लंब क्रमशः बी पी और बी क्यू है। तो ये सूचनाएँ हमें दी हुई है, ये जानकारी हमें दी गई है। अब इसके आधार पर हमें सिद्ध करना है कि ये जो दो त्रिभुज बन रहे हैं, एक त्रिभुज ए पी बी और दूसरा ए क्यू बी, ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है और सर्वांगसमता के आधार पर हमको ये सिद्ध करना है कि बी पी और बी क्यू बराबर है, यानी बिंदु बी दोनों किरणों से बराबर दूरी पर स्थित है। ये चीज़ें हमें सिद्ध करनी है। आपको मालूम है कि इसके पहले के उदाहरणों में जिस तरह से हमने सर्वांगसमता की गुण का उपयोग किया था, वैसा ही कुछ यहाँ भी हम करेंगे। अब देखिए, बहुत आसानी से आप इस काम को कर सकते हैं। अभी तक आपने काफ़ी अभ्यास कर लिया है। देखिए, अब जरा हम देखें इन दोनों त्रिभुजों को ध्यान से। पहले लिख लें हम त्रिभुज ए बी पी, त्रिभुज ए बी पी और त्रिभुज ए बी क्यू में। पहली चीज़ जो हमें दी गई थी कि कोण ए को ए जेड समद्विभाजित करता है, इसका मतलब ये जो कोण बन रहा है पहले त्रिभुज का, वो दूसरे त्रिभुज के इस कोण के बराबर है। इसे हम ज्यामिति की भाषा में लिखें, कोण पी ए बी लिख सकते हैं हम। कोण पी ए बी बराबर कोण क्यू ए बी, ये कोण, इसे हम लिखें क्यू ए बी, ये दोनों कोण बराबर हैं। और दूसरी जो हमें जानकारी दी गई है कि पी बी किरण ए वाई पर लंब है, इसका मतलब यह हुआ कि ये कोण समकोण है। इसे भी हम लिख लें कि कोण ए पी बी, कोण ए पी बी बराबर दूसरे त्रिभुज में फिर से बी क्यू किरण ए एक्स पर लंब है, इसलिए ये भी कोण समकोण होगा। इसे हम लिखें कोण ए क्यू बी, कोण ए क्यू बी, ये दोनों समकोण हैं इसलिए बराबर है। अब दो कोणों को हमने दोनों त्रिभुजों में बराबर किया। अब एक हमको जानकारी और चाहिए जो दोनों त्रिभुजों में बराबर हो। आप देख रहे हैं कि किरण ए जेड का जो भाग ए बी है वो दोनों त्रिभुजों में उपस्थित है, ऊपर वाले त्रिभुज में भी है और नीचे वाले त्रिभुज में भी है। तो हम इसे दोनों त्रिभुजों का एक हिस्सा मान सकते हैं और लिख, लिख सकते हैं इसे कि भुजा ए बी बराबर भुजा ए बी। अब आप देखिए कि पहले त्रिभुज में ये कोण दूसरे त्रिभुज के इस कोण के बराबर है और ये कोण इस कोण के बराबर है, तो इसके आधार पर आप कह सकते हैं कि तीसरा कोण जो है वो भी आपस में बराबर होगा, क्योंकि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग दो समकोण होता है। यदि दो कोण इस त्रिभुज के, इस त्रिभुज के दो कोणों के बराबर है तो तीसरा भी आपस में बराबर होगा। और भुजा ए बी दोनों त्रिभुजों में है, तो आप दो तरह से कह सकते हैं दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है। एक तो प्रमेय आपने पढ़ा था कोण कोण भुजा सर्वांगसमता का, सर्वांगसमता की शर्त ये आपने देखी थी, उसके आधार पर भी आप कह सकते हैं, या आप कह सकते हैं कोण भुजा कोण के आधार पर ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है, ये भी आप कह सकते हैं। तो इन तीनों परिणामों के आधार पर हम इस बात को लिख लें कि त्रिभुज ए पी बी, त्रिभुज ए पी बी सर्वांगसम है त्रिभुज ए क्यू बी के। एक तो ये बात जो हमें सिद्ध करनी थी वो हमने सिद्ध कर ली, और दोनों त्रिभुज यदि सर्वांगसम है इसका मतलब इसकी शेष भुजाएँ जो संगत है वो आपस में बराबर होंगी। इसका अर्थ हुआ कि भुजा बी पी और भुजा बी क्यू भी आपस में बराबर होंगी, क्योंकि दोनों त्रिभुजों में ये भुजाएँ संगत हैं। तो ये एक और कथन जो आपको मिल रहा है कि भुजा बी पी और बी क्यू बराबर है, बी पी बराबर बी क्यू। इस कथन को हम दूसरे ढंग से भी कह सकते हैं, यदि बी पी और बी क्यू दोनों बराबर हैं, इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि इन दोनों भुजाओं से बिंदु बी की जो लंबवत दूरी है वो बराबर है, यानी बी से आपने पी जो लंब डाला था बी पी और दूसरा लंब बी क्यू, दोनों इस बी बिंदु की दोनों किरणों से बराबर दूरी को प्रदर्शित कर रहा है। तो इसे आप कह सकते हैं कि किसी कोण के समद्विभाजक पर स्थित बिंदु बी उन दोनों किरणों से बराबर दूरी पर होता है। और यदि इसको आप व्यापक करें तो आप ये भी कह सकते हैं कि किसी कोण के समद्विभाजक पर स्थित कोई भी बिंदु कोण की भुजाओं से समान दूरी पर होता है। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण प्रमेय है जिसका उपयोग हमें आगे कई बार करना पड़ेगा। तो ये आपका उदाहरण छः पूरा हुआ और मुझे लगता है कि आप एक बार फिर से इसे करें तो बहुत आसानी से कर पाएंगे।